नहीं यार, नहीं लेना डिवोर्स।
गुस्सा आता है।
ओह!
Are you kind of that person की जो कॉफ़ी शॉप में किताब लेके बैठते हैं कॉफ़ी के साथ? ऐसी चीज़ बोलते हैं जो सिर्फ आगे वाले को हर्ट हो। दो कपल साथ में रहना चाहते हैं ज़िंदगी भर, पर वो शादी नहीं करना चाहते कि आपको शादी नहीं करेंगे बट ज़िंदगी भर साथ। What's your views on love marriage?
करती आपके हिसाब से क्या है?
नहीं मुझे तो uh, अब सोचना पड़ेगा। <laughs> फ़ैन के ही क्वेश्चन से शुरू करते हैं। गुस्सा आता है?
ओह! हाँ, आता है।
आ, किस टाइप का नेचर है?
मैं थोड़ा एग्रेसिव हूँ।
एग्रेसिव हो? What you do when when you are angry?
हाँ, थोड़ा-सा एग्रेसिव हूँ। तो एग्रेसिव हूँ तो अब क्योंकि emotional intelligence पे ही काम करते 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 इत, इतनी समझदारी आ गई है और फिर दूसरा क्या मैं मेडिटेशन वगैरह भी बहुत करता हूँ, तो मैं साधक किस्म का इंसान भी हूँ।
Hmm हम्म
तो वो ना काफ़ी हल हो गया है वो एग्रेशन वाला मामला।
अब पहले था।
तो अब एग्रेशन तब निकलता है जब ऐसा लगता है ना कि यार यहाँ पे इसको डांटना ही चाहिए, उसे दो बात सुनानी ही चाहिए, ये ज़रूरी है।
हम्म हम्म हम्म
तो फिर वो वैसा है कि ऐसा नहीं होता कि एकदम बिल्कुल पागल ही हो गए, कुछ कर दिया और फिर सोच रहे हैं कि अरे यार ऐसा कैसे हो गया।
that's
तो वो वो वाला टाइम शायद बहुत पीछे छूट गया। तो अभी भी ऐसे रैंडम चीज़ों पे भी गुस्सा आता है तो लगता है कि यार ठीक है जाने दो, और थोड़ी देर में सेटल हो जाते हैं।
depress feel करते हो कभी? Do you feel do you feel depressed sometime? Depressed तो नहीं बोलूँगा, depression is a big term.
हाँ <laughs> निराशा निराशा होती है।
I will say do you feel निराशा, सैड सैड?
हाँ, कई बार परेशान हो जाते हैं, कई जगहों पे खूब मेहनत करते हैं और नतीजा नहीं मिलता।
अच्छा, tell me any any three things what feel you instantly happy or and no, I am not saying happy but in a peace when when you are sad in your life.
तो hmm, हाँ, मैं मैं यूजुअली या तो ये करता हूँ कि जब भी परेशान हो तो मैं कुछ उठा के पढ़ने लगता हूँ।
Hmm
तो मुझे मेरी मुझे पढ़ने का बहुत शौक है, बहुत ज़्यादा।
hmm
तो उठा के पढ़ना शुरू किया। दूसरा मुझे म्यूज़िक बहुत पसंद आया तो मैं उसमें चले जाता हूँ। और तीसरा अ, अकेलापन।
hmm
मुझे ऐसा लगता है कि यार मुझे अपने हाल पे छोड़ दो।
hmm
तो मुझे शुरुआत से ये माइंडसेट है कि मैं दुनिया की कैसी भी सिचुएशन को टैकल कर सकता हूँ, बस मुझे थोड़ा समय मिल जाए। तो ये माइंडसेट खुद को लेकर है ना, तो चीज़ें जब परेशान करती तो ऐसा लगता है कि यार अभी किसी कॉफ़ी शॉप में चलो, उधर बैठेंगे आधा एक घंटा, फिगर आउट कर लेंगे क्या करना है।
hmm so
तो वो मेरे लिए थेरेपी है, मेरा खुद का अकेले होना।
are you kind of that person की जो कॉफ़ी शॉप में किताब लेके बैठते हैं कॉफ़ी के साथ? ऐसा ऐसे इंसान हो?
बहुत।
<laughs> मेरा आर्किटेक्चर डिज़ाइन एकेडमी भी है इंदौर में।
ओके।
तो मेरे साथ ऐसा होता है कि जिस बिल्डिंग में हमारा थर्ड फ्लोर पर ऑफिस है, तो मैं ज़्यादा एक जगह बैठ नहीं पाता, मतलब मैं टिकने वाला इंसान नहीं हूँ।
हम्म।
तो मुझे मूवमेंट करना पसंद है, यहाँ वहाँ जाना और ये सब।
हम्म। अच्छा।
तो एक डेढ़ घंटा बैठ गए, बहुत सारा काम हो गया, तो ऐसा लगता है कि अब कुछ काम ना हो और अगर यहीं रहना है तो भी मैं यहाँ नहीं रहूँगा, नीचे कॉफ़ी शॉप में बैठूंगा, कोई आ जाए वैसे ही कॉल करना, <laughs> मैं ऊपर आ जाऊँगा।
हम्म। That's great.
तो कॉफ़ी शॉप्स में बैठना, वहाँ म्यूज़िक सुनते रहना, लोग आते जाते रहते हैं, आप अपना काम कर रहे हैं, डायरी पेन लेकर बैठे हैं, कुछ लिख रहे हैं, फ़ोन चला रहे हैं, कुछ थॉटफुल हो रहा है या कुछ ज़रूरी कॉल्स निपटा लिए। तो मुझे लाइफस्टाइल बहुत पसंद है, बहुत मज़ा आता है। <laughs>
So what's your views?
आपका कैसा रहता है?
मेरा मतलब I am about the anger,
हाँ, anger को लेकर भी और ऐसे अ, मतलब आप ज़्यादा टाइम कैसे बिताना पसंद करते हो?
sadness को भी लेकर।
हाँ।
मेरा ये रहता है कि anger तो I am not, I am a very calm person, तो मे, मेरे को गुस्सा नहीं आता है। और अगर मुझे गुस्सा, ऐसी कोई बात हो गई है जिस पे मुझे गुस्सा आ रहा है, तो usually I take this this thing कि I do this three और फोर टाइम, क्योंकि it it just to control my action और रिएक्शन टूवर्ड्स दैट थिंग कि मैं कुछ बोलूँ अगर बहुत ही ज़्यादा आ रहा है।
हम्म, ब्रीदिंग, हाँ। हम्म हम्म हम्म
यूजुअली मेरा जो anger रिएक्शन है वो बहुत कम है, मतलब अगर मुझे गुस्सा आ रहा है तो I choose to sit in a place और मैं अकेले रहना पसंद करता हूँ, और उसके बाद मैं शांत हो जाता हूँ after some time fifteen twenty minutes.
हम्म
But तब तक मैं कोशिश करता हूँ, मुझे ऐसा लगता है कि गुस्से में मैक्सिमम टाइम हम ऐसी चीज़ बोलते हैं जो हम मीन ही नहीं करते। मैंने एक बार इसके स- बिल्कुल उल्टी चीज़ बोली थी अ, अपनी एक रील में कि गुस्से में अक्सर लोग सच बोलते हैं, पर मुझे ऐसा लगता है कि अब अब मैं जैसे जैसे मैच्योर हो रहा हूँ, मुझे समझ में आ रहा है, मुझे ऐसा लग रहा है कि गुस्से में लोग ऐसी चीज़ बोलते हैं जो सिर्फ आगे वाले को हर्ट हो, वो उसको मीन नहीं करना करते हैं।
हम्म
मतलब मैं सच में मीन नहीं करता हूँ कि अगर मेरी किसी से लड़ाई हो रही है, मैं बस चाहता हूँ कि I sometime people just want to win the argument and they want to say something to the other person.
हम्म हम्म,
वो मीन ही नहीं करते हैं उस चीज़ को, वो उनका मतलब वो मतलब होता ही नहीं है।
हम्म, थोड़ा एक्सट्रीम हो जाना पसंद करते हैं।
हाँ, वो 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 सिर्फ आर्ग्यूमेंट जीतने के लिए दूसरे वाले इंसान को हर्ट कर देते हैं।
हम्म
और मेरे लिए जब आगे वाला इंसान ज़रूरी हो तो मैं आर्ग्यूमेंट करता नहीं, और अगर ज़रूरी नहीं है तो आर्ग्यूमेंट करने की ज़रूरत ही नहीं।
हम्म
तो दोनों केसेस में आई कीप साइलेंट, तो वो रहता है।
हाँ,
और व्हेन आई फील सैड तो I go for a workout. तो मुझे मेरे लिए ऐसे वर्कआउट जो है वो मेडिटेशन, थेरेपी या कुछ भी बोल लो, मतलब मुझे जब मैं बहुत सैड होता हूँ I take a black coffee और go for a good workout of one to two hours के करीबन करीबन, और बहुत अच्छा लगता है मुझे।
हम्म
मतलब मुझे ऐसा लगता है कि सब चीज़ों का सोल्यूशन है वहाँ पे। जस्ट मैं अपने कानों में हनुमान चालीसा चलाता हूँ और शुरू हो जाता हूँ, और शिव तांडव और ऐसे ऐसे सॉन्ग सुनता हूँ मैं यूजुअली वर्कआउट के टाइम पे, और सब शांत हो जाता है धीरे धीरे।
हम्म
और जो भी दिमाग में चल रहा है, कॉन्फ्लिक्ट चल रहे हैं and all.
हम्म हम्म
And third thing is जो मुझे लगता है कि मेरे अ, किसी भी इमोशन को शांत करने के लिए, वो सभी जानते हैं कि एम्पैथी, कि मैं सोचता हूँ कि दूसरा आदमी क्या सोच रहा होगा यार, उसने वो एक्शन क्यों लिया, उसके लिए भी क्या ज़रूरत थी।
हम्म
तो फिर वो मुझे शांत कर देता है कि वो मुझे इतना गुस्सा या उतना सैडनेस या उतना किसी भी, जैसे किसी ने मुझे कुछ बोल दिया और मैं सैड हूँ उस चीज़ की वजह से, तो मुझे ऐसा लगता है कि उसका क्या रीज़न रहा होगा ये मुझे बोलने का। तो that make me feel okay कि हाँ ठीक है, उसका भी कुछ ना कुछ तो वो क्या क्या बोलते हैं ना कि कुछ ना कुछ तो वजह रही होगी, यूँ ही कोई बेवफा नहीं होता।
hmm
तो <laughs> वो वाली बात है कि मैं भी सोचता हूँ कि कुछ ना कुछ तो वजह रही होगी, यूँ ही कोई किसी को हर्ट नहीं करता।
हम्म।
तो
जो हमने समझ वाली बात नहीं की थी स्टार्टिंग में कि भाई ये मान लो कि अगर सामने वाला ऐसा कर रहा है तो शायद उसका पर्सपेक्टिव या वो आपके तरह से नहीं देख रहा चीज़ों ये बस वही तो बात आपने बोली।
हम्म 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 हम्म, हाँ हाँ। और दूसरी बात यह है कि हाँ, मुझे लगता है कि वो रिलेशनशिप में एग्जिट आना भी नहीं चाहिए ना।
तो ये कहीं ना कहीं इम्पोर्टेंट है। हम्म।
रिलेशनशिप में लोगों के पास ना दिक्कत ये ऑप्शन है।
हम्म।
अभी कल ही एक लड़की मुझसे प्राइवेट कॉल पे पूछ रही थी कि what what's your views on, अच्छा मैं आपसे भी ये व्यूज़ जानना चाहूँगा कि दो टाइप के व्यूज़ है। पहला, दो कपल साथ में रहना चाहते हैं ज़िंदगी भर, पर वो शादी नहीं करना चाहते, और अ, एक लड़की या एक लड़का एक बेबी रखना चाहता है जो उनका बेबी हो, बट वो वो सिंगल पेरेंट बन के रखना चाहता है।
हम्म
They don't want to get married, they don't want the other person. तो what's this is very different question, मेरे ख्याल से किसी ने पूछा हो, I don't know किसी ने नहीं पूछा हो, what's your views on that?
मतलब आप पहला आप जो कह रहे हैं कि वो साथ में रहना चाहते हैं, शादी नहीं करना चाहते।
पहला सवाल ये है कि दो दो कपल शादी नहीं करना चाहते, और क्या अम, उन्हें ज़िंदगी भर क्या क्या है, मतलब आपका क्या टेक है कि अगर कोई आपको बोले कि आपको शादी नहीं करेंगे बट ज़िंदगी भर साथ रहना।
मेरे ख्याल से ना जीत भैया अभी पिछले कुछ सालों में जो अपन देख रहे हैं तो शादी का सीन कुछ ऐसा हो गया है कि शादी नहीं किया तो भी गारंटी नहीं कि आप साथ में रह लोगे और शादी कर लिया तो भी गारंटी नहीं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो अब ब्रेकअप ब्रेकअप ही होता है, शादी हो या ना हो। तो अब शादी का जो मायना है वो इतना डाइल्यूट होते जा रहा है, इतना कम होते जा रहा है कि ठीक है उनकी अगर ऐसी मर्जी है कि हम बिना शादी के साथ में रहना चाहते तो रह लो, शादी करके आपके लॉक हो जाते और आप कहीं जाते नहीं, वो वाली बात तो वैसे भी नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो अगर अगर उन दोनों को कभी चार साल बाद लगा कि अब तो हमारी बन ही नहीं रही, अब तो हम साथ में रह ही नहीं सकते, तो वो शादी के बाद भी चार साल बाद अलग हो जाएँगे।
हम्म। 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 बट मुझे जो
तो शादी जो है एक तरह की व्यवस्था है, एक सामाजिक व्यवस्था होती है, तो वो बहुत सारी चीज़ों को जोड़ देती है, है ना, और वो थोड़ी सी चीज़ों को आसान भी बना देती है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म। और दूसरा अ, हम्म।
सिंपल। तो दो लोग जब अपने ही स्तर पे सोच रहे हैं ना, तो ये डिसीजन अच्छा हो सकता है।
हम्म।
पर जब अब आप एक सोसाइटी के नॉर्म्स के हिसाब से जाते हो या एक व्यवस्था के हिसाब से चलते हो, तो फिर लोग भी आपको सपोर्ट कर देते हैं, कहीं कुछ ऊपर नीचे हो जाए तो।
हम्म। हम्म।
तो फिर वो वाला जो सपोर्ट है वो आप सीख नहीं कर सकते अगर आप अपने हिसाब से चल रहे हो तो।
हम्म। डेफिनेटली।
अदरवाइज वो भी ठीक है।
दूसरा मुझे ऐसा लगता है कि अ, जो शादी है ना वो आपको कहीं ना कहीं प्रेशर डालती है to understand the other person, hold for some time and try to, मतलब एक एक प्रेशर देती है पीछे से कि डिवोर्स इज नॉट, अभी भी सोसाइटी में divorce is not that much easy कि आप आज चाहो और आपका डिवोर्स हो जाएगा।
हम्म हम्म। हम्म
But breakup is also that easy कि आप आज बोलोगे और एक महीने बाद तक आपका ब्रेकअप हो जाएगा।
hmm
पर डिवोर्स के लिए आज भी आप कोर्ट में जाओगे, you have procedures and all, and आपको सालों साल लग जाते हैं। तो उस वो जो प्रोसेस है वो कि कहीं ना कहीं आपको एडजस्ट करने के लिए, उस इंसान को समझने के लिए प्रेशराइज करती है और बोलती है कि समझो आपने इसको चूज़ किया था तो how we can manage this relationship rather than just.
हम्म पर इसका आप देखो ना कि मैंने तो मेरे तो क्लाइंट भी रहे हैं ऐसे कि जिन्होंने डिसाइड कर लिया कि डिवोर्स करना है, तो अलग रह रहे हैं, और डिवोर्स की वो जो प्रोसीजर जो थोड़ा डिले हो रही है उसी में उनका वापस पैचअप भी हो गया।
हाँ। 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 हाँ।
उसी में उनको लगा कि यार नहीं यार नहीं लेना डिवोर्स, चीज़ें ठीक हो गई।
अ, तो तो वही है ना, वो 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 इसीलिए हुआ, नहीं तो ब्रेकअप के बाद क्या होता है कि ब्रेकअप बहुत जल्दी होता है, it don't pressure you to think one more time about it कि यार मुझे रहना चाहिए इसके साथ, I should consider something about it.
<laughs> तो hmm
ठीक है, वो वो चीज़ें रह जाती हैं मेरे हिसाब से।
हम्म
लव मैरिज, अरे म- दूसरा इसमें ही सवाल था कि अगर कोई सिंगल इंसान है जो चाहता है कि बच्चा रखे, वो what's your view in that कि कोई कपल है बट उसमें से एक बंदा चाहता है कि आप बच्चा दो मुझे दे दो एंड यू कैन गो, और या लड़की चाहती है कि आप अपना बच्चा मुझे दो और आई कैन गो, कोई भी मेल और female, what you what's your views on that?
हम्म hmm आ, लोग ज़िंदगी को इतना एक्सप्लोर कर रहे हैं कि वो बहुत सारी चीज़ों को मजाक में भी ले लेते हैं, है ना।
<laughs> हम्म। हम्म।
उन्हें लगता है कि सब कुछ बहुत आसान है और सब कुछ बहुत ऐसे ही हो जाता है।
हम्म।
तो मुझे ऐसा लगता है कि ठीक है, किसी की कन्विक्शन बहुत तगड़ी है, अगर किसी के विल एकदम वैसी है कि नहीं मुझे तो लड़ बाप बनना है, मुझे बेटा चाहिए बट मुझे बीवी नहीं चाहिए, ठीक है, तो वो उस बच्चे के करियर पे एक क्वेश्चन मार्क हो जाएगा कि उसकी अपब्रिंगिंग कैसी होगी, उसे वो जो माँ के माध्यम से जो उसको वैल्यूज़ या जो चीज़ें मिलती है, वो एक माँ से जो वो चीज़ों को सीखता है, वो माँ के साथ रहता है तो वो एक फ़ीमेल को लेके एजुकेट होता है, जो हमने शुरू में बात करी।
हम्म। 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 हम्म।
जैसे हम अपनी मम्मियों के साथ रहे हैं तो हमें एक पर्सपेक्टिव पता है कि यार लेडीज़ कैसी होती हैं, मम्मियाँ कैसी होती हैं, वो कैसे सोचती हैं, तो हम फीमेल को ज़्यादा अच्छा समझते हैं। तो इन सब चीज़ों से वंचित रह जाएगा वो बच्चा।
हाँ वो
अगर उसको लगता है कि उसको वंचित रहना ही चाहिए, वो उसे लायक है, तो कर लो। <laughs> पर ये आइडिया ठीक नहीं है, ये आइडिया ठीक नहीं है।
हम्म, दैट इज आइडिया ठीक, आइडिया ठीक नहीं है रियल।
फिर भी कोई करना चाहे तो फिर तो दुनिया बिल्कुल ओपन है, कोई लीगल इशू ना हो, बाकी तो फिर कर सकते हैं।
हाँ। ना लीगल
पर ये this not a healthy idea.
या मुझे भी यही लगता है। मुझे ऐसा लगता है कि अ, एक बच्चे के अपब्रिंगिंग में मेल एंड फीमेल दोनों की अगर पार्टिसिपेट करें दोनों, तो बहुत ज़्यादा एक अलग आउटपुट निकल के आता है, क्योंकि वो समझ पाता है।
हाँ। वही है। क्योंकि आप सोचो ना, अगर एक व्यक्ति इंडिविजुअली कह रहा है कि मुझे बच्चा चाहिए बट मुझे शादी नहीं करनी है, तो एक तरह से वो एक ज़िंदगी का एक एडवेंचर ढूंढ रहा है, एक शौक पूरा कर रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
जैसे लोगों को शौक नहीं होते हैं कि एक बार तो रॉयल एनफील्ड लेके और लद्दाख जाना ही है, एक बार तो हिमाल हिमाल हिमालय पे चढ़ने की ट्राई करना ही है, एक बार तो दुबई जाके स्काई डाइव करना ही है, वो ऐसे शौक नहीं होते।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
तो लो, लोगों को लगता है मुझे कुछ डिफरेंट करना है तो मुझे ये काम करना है कि मुझे सिंगल पेरेंट, तो ये ये एडवेंचर किसी की लाइफ के साथ नहीं होना चाहिए, अपने लेवल पे सब कुछ चलेगा। <laughs>
What's your views on love marriage? Love marriage में लव मैरिज और अरेंज मैरिज क्या क्या व्यूज़ है? मतलब मैं ये नहीं बोल रहा कि choose choose any one of them, what's your views on that, क्या है?
या लव मैरिज, मुझे लगता है कि अरेंज मैरिज जब होती है तो लोग थोड़ा ज़्यादा एडजस्ट करने की संभावना के साथ आते हैं एक दूसरे के साथ, क्योंकि उनको पता ही होता है यार अपन सामने वाले को जानते नहीं है तो ज़रूरी नहीं वो अप टू the mark ही हो, हो सकता है उसे कोई चीज़ पसंद हो ना पसंद हो, उसका लाइफस्टाइल ऐसा हो वैसा हो, तो वो थोड़ा कंसिडर कर लेते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
लव मैरिज में टर्म्स क्लियर है तो तो अच्छा है, बट मैंने लव मैरिजेस में बहुत बार देखा है ऐसा कि लाइफस्टाइल ही एक्सेप्ट नहीं हो पा रहा है एक दूसरे का, तो ये प्रॉब्लम्स भी है।
हम्म। हम्म।
दोनों बहुत खूबसूरत चीज़ें हैं, बस वो चलनी चाहिए, वो माइंडसेट के ऊपर है। और लव मैरिज की भी कोई गारंटी नहीं होती, क्योंकि मैंने कहा ना कि रिलेशनशिप जो है वो बहुत फ्रेजाइल हो गए हैं, वो कब टूट जाए, वो दो साल बाद भी टूट जाए, आठ साल बाद भी, दस साल बाद भी, किसी चीज़ की नहीं है।
हम्म। गारंटी तो किसी चीज़ की नहीं है आजकल।
तो यही है, क्योंकि ऐसे लोगों की कमी नहीं है जीत भैया जो अभी भी कह रहे हैं कि मेरे पेरेंट्स ही ढूंढेंगे यार मेरे लिए, मुझसे तो नहीं हो रहा।
हम्म। मुझे ऐसा लगता है ना कि लव मैरिज ठीक है, बट अनटिल एंड अनलेस आप, मेरा जो मानना है, मेरा ये मानना है कि अगर या तो आप बहुत ज़्यादा एडजस्टिंग इंसान हो, ठीक है, या आप आप और आपका जो पार्टनर है वो अकेले रहने वाले हैं, मतलब आफ्टर मैरिज, मतलब सा, साथ में विदाउट फैमिली रहने वाले, तो तो चांसेस हैं कि आपकी लव मैरिज बहुत अच्छी चलेगी।
ऐसा। हम्म। हम्म।
क्योंकि लोग क्या करते हैं, एक इंसान से तो रिलेशनशिप बनाते हैं, जैसे मेरा अगर किसी से रिलेशनशिप है, खासकर लड़कियाँ किसी लड़के से तो रिलेशनशिप बना लेती हैं अच्छा, बट उन्हें ये समझ में नहीं आता कि it's not just about that boy, Indian wedding is much much more than that. So उसको पूरे परिवार से शादी करनी पड़ेगी और वो भूल जाते हैं। और अरेंज मैरिज में भी we use to do those things कि हम बहुत ज़्यादा चीज़ों को कंसिडर करते हैं कि फैमिली कैसी है, क्या बिहेवियर है।
हाँ, ये होता है। और <coughs> कैसा होता है कि लव मैरिज देखो शादी तो कैसी भी हो, दो लोग जब साथ में आ रहे हैं तो दुनिया में इससे खूबसूरत कोई चीज़ नहीं है।
हाँ।
<laughs> पर फिर भी लव मैरिज जब होती है ना, तो जैसा आपने नहीं कहा कि वहाँ पर हम थोड़ा सा ज़्यादा सेंटर्ड हो जाते हैं एक व्यक्ति को लेकर, तो हम उसी को देख रहे हैं, वो आप ही को देख रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो फिर जब ज़्यादा इंटरफेयर होती ना चीज़ें दूसरे के होने से, तो वो पसंद नहीं आता कई बार।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो वो वही है कि एक अंडरस्टैंडिंग है, एक समझ है कि यार हम अपनी व्यवस्था को समझते हैं, तो तो फिर लव मैरिज भी चलेगी और अरेंज भी चलेगी।
हम्म। हम्म।
पर वो कंसिडरेशन ना हो या वो एक्सेप्टेंस ना हो तो फिर परेशानियां हैं। तो अभी शादी व्यवस्था में बहुत सारे बदलाव अभी तो होंगे आने वाले पाँच दस सालों में।
हम्म।
आप देखो ये जो चल रहा है ये मुश्किल है, और जो बदलाव होंगे वो कोई बहुत कंस्ट्रक्टिव तो नहीं है, पर होंगे
व्हाट यू थिंक क्या बदलाव होने चाहिए या होंगे?
बदलाव। जैसे ये बहुत आम सी बात होने लगी है आजकल और धीरे धीरे बढ़ जाएगी कि लड़की पहले ही कह देगी कि मैं इनलॉज के साथ नहीं रहूँगी, ये शर्त अगर पे अगर आप एग्री कर रहे हो तो ही शादी करेंगे।
हम्म। हम्म।
तो पेरेंट्स को खुद शायद समय को देखकर बच्चों को ये बोलना पड़ जाएगा कि तुम अलग रहो बेटा, हम अलग रह लेंगे, हम अपना देख लेंगे, क्योंकि बेटा शायद बोल पाएगा या नहीं बोल पाएगा, हाँ तो वो सेपरेट रहेंगे।
कुछ और से। हम्म।
तो क्योंकि बाहर अब जैसे कई सारे मेरे एनआरआई क्लाइंट्स हैं, तो बाहर ये कोई कल्चर नहीं है, इनलॉज साथ में अगर हैं तो वहाँ के जो रिलेशनशिप कोचेज हैं उनको समझ में नहीं आती कि इनलॉज क्या कर रहे हैं आपके साथ।
हम्म।
<laughs> ठीक है, तो आ, ये ये एक, एक, एक जो आपने कहा कि किस तरह के बदलाव, तो इस तरह के बदलाव होने लगेंगे।
हाँ। हम्म।
तो कंस्ट्रक्टिव नहीं है, क्योंकि क्या होता है जब पेरेंट्स साथ में होते हैं, चाहे लड़की के हो या लड़के के या जो भी, ठीक है, तो कई बार उनकी अप्रोच होती है कि अगर इनके बीच में कुछ अनबन या कुछ दिक्कतें हैं तो वो आके थोड़ा सा बैक कर देते हैं, है ना।
तो सॉल्व कर। हम्म।
अब अब इस पे कुछ लोग कहेंगे कि कई बार उन्हीं की वजह से चीज़ें बिगड़ती भी हैं, तो शायद कुछ लोगों की ज़िंदगी में वो भी सच होगा, ठीक है, तो वो जो भी है, पर इस तरह के बदलाव आएंगे,
हम्म। ग्रेट।
ये होना है।
हम्म। व्हाट डू यू थिंक, ये बिल्कुल एक अलग सवाल है कि हमारे पीछे वाले टॉपिक से, what do you think what are three signs जो आपको लगता है कि अगर वो हो रहा है रिलेशनशिप में ना तो it's time to over that relationship, निकल जाओ।
आ, मुझे लगता है कि तीन चीज़ों में सबसे इम्पॉर्टेंट तो जब आप एक दूसरे को एब्यूज़ करने लग गए, ठीक है, फिजिकली या आप गालियाँ बक रहे हैं या मेंटली या किसी भी तरह से, ठीक है, तो वो एक टाइम है जब आपको ये मान लेना चाहिए कि रिलेशनशिप ज़्यादा दूर नहीं जाएगा, है ना।
हम्म। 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 हम्म।
वो लोग जो होते हैं जो सहते रहते हैं, परेशान होते रहते हैं, ह्यूमिलिएट होते रहते हैं, वो उस रिलेशनशिप में बैठे रहते हैं।
हम्म।
पर जो एक्शन टेकर है, जिनको लगता है कि ये कोई तरीका नहीं होता है या ऐसी कोई रिलेशन नहीं होती जहाँ पर आप गाली गलौज कर रहे हैं या हाथ उठा रहे हैं या ऐसा कुछ कर रहे हैं, तो वो रिलेशनशिप ख़त्म हो जानी चाहिए।
हम्म। फिजिकल वायलेंस, फिजिकल और वर्बल वायलेंस।
हाँ,
अब्यूज़।
हाँ, वर्बल वायलेंस भी काफ़ी होता है ना, गैस लाइटिंग होती है, लोग सामने वाले को इतना ज़्यादा नीचा दिखा देते हैं या उतना ज़्यादा वो मेंटली ऐसा फील करा देते जैसे वो बिल- बिल्कुल दिमाग ही यूज़ नहीं कर रहा है या वो बिल्कुल उसका दिमाग चलता ही नहीं है।
नीचा हम्म।
तो आ, ये एक रीज़न है।
हम्म।
दूसरा मेरे ख्याल से आ, जब भी ऐसा होने लगे रिलेशनशिप में कि लॉयल्टी वाले जो एंगल्स जब बीच में आने लग जाएं, हाँ हाँ, ट्रस्ट इश्यूज, जब अगर आपने सामने वाले को देख लिया है कि वो आ, कहीं ना कहीं कुछ वो चीटिंग वाला मामला हो रहा है या कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ कर रहा है किसी और के साथ है, या ये सब चीज़ें ये सब चीज़ें अगर ज़रूरत से ज़्यादा बढ़ जाए तो फिर आपको एग्जिट ले लेना चाहिए।
ज़्यादा आने लगे, ट्रस्ट इश्यूज बहुत ज़्यादा आने लगे। हम्म। या ये ना होने या ये ना होने पर भी आपको आपका पार्टनर आप पे ट्रस्ट नहीं कर रहा है, जो भी पॉसिबल चीज़ें थी वो आपने कर दी, फिर भी he is not able to trust you, तब भी I am just adding it to.
हम्म। hmm. हाँ, कई बार लोगों का स्केप्टिकल नेचर होता है ना, तो वो ऐसा भी होता है कि वो बेवजह ही आपको बहुत ज़्यादा क्वेश्चन कर रहा है, बाल खुले क्यों है, फ़ोटो ऐसा क्यों लिया है, ये क्यों पहना है, फलानी चीज़ क्यों हो रही है, वहाँ पे ऐसा जाने की क्या ज़रूरत थी, है ना?
Hmm. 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 हम्म।
जो बहुत ज़्यादा आपको कंट्रोल कर रहा है, जो कंट्रोलिंग बिहेवियर ना एक हद के बाद दिक्कत देता है, ठीक है?
देता है।
और कुछ लोग कंट्रोलिंग बिहेवियर करते करते वो आ, वो उस फेज़ में चले जाते हैं जहाँ पर वो एक सेंस ऑफ इनसिक्योरिटी से ही घिरे हुए हैं।
हम्म।
तो ऐसे लोगों के साथ रहना भी एक बड़ी तकलीफ़ है, बहुत टॉक्सिक हो जाता है।
थर्ड,
और तीसरा, हम्म, मेरे हिसाब से रिलेशनशिप में आ, एक जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है वो होती है कि आप एक दूसरे को और एक दूसरे के ओपिनियंस को और इन सारी चीज़ों को कितना वैल्यू दे रहे हैं।
रिस्पेक्ट कर,
ये वन मैन शो नहीं होना चाहिए रिलेशनशिप, ठीक है? तो अगर वही वाली बात है कि एक इंसान जो है वो सबमिसिव है और सामने वाला सारे काम कर रहा है तो वेल एंड गुड, बट दोनों लोग जो हैं वो उनके अपने स्टैंड हैं, या दोनों लोग ऐसे हैं जो जिनको ऐसा लगता है कि वो अपने फैसले ले सकते हैं, या फिर उनका करियर है, या उन्हें दुनिया दोनों को दिखाई दे रही है, दोनों कैपेबल है।
ट्रू। हम्म। हम्म। हम्म।
वैसे में अगर वन मैन बनने गया तो वो प्रॉब्लम है, वो भी चलेगा नहीं।
हम्म।
मतलब चलाया जा सकता है। आपने कहा ना कि क्या तीन चीज़ें, तो मैं बस ये बता रहा हूँ कि ये ये ना अलर्ट है।
हम्म।
अगर इस ऐसी चीज़ें ज़रूरत से ज़्यादा होने लगे तो आप टाइम पे उससे एग्जिट कर लो, या फिर अगर आप ज़रूरत से ज़्यादा उधर रहे तो फिर टॉक्सिसिटी बढ़ जाती है, वो वो बहुत ज़्यादा हो जाती है, फिर वहाँ पे बहुत तकलीफ़ है।
रेड फ्लैग्स। हम्म। डेफिनेटली रहना मुश्किल है।
हाँ फिर हाँ फिर वो मुश्किल है।
हम्म।
तीन चीज़ें बहुत मैटर करती है। आपके हिसाब से क्या है?
नहीं, मुझे तो अ, अब सोचना पड़ेगा। <laughs> अब अगर मैं सोचूं कि कौन सी तीन चीज़ें हैं जो एटलीस्ट आपने सही कहा, फिजिकल और वर्बल वायलेंस तो है ही, ठीक है, पर मैं इन इन तीन पॉइंट से अलग लूँ कुछ तो अ, जो पहला साइन मुझे लगता है किसी भी इंसान में, वो ये लगता है कि जब आपका पार्टनर आपसे कम्युनिकेशन गैप बनाने लगे।
<laughs>
मुझे ऐसा लगता है communication is a oxygen for your relationship.
अगर आप दोनों में कम्युनिकेशन गैप आने लग गया, you stop sharing anything, बहुत रेयरली आप शेयर करने लग गए हो, बस एक रिलेशनशिप टैग रह गया है, तो मुझे लगता है कि वो एक साइन है कि या तो कम्युनिकेशन बढ़ाने की कोशिश करो, बात करने की कोशिश करो, नहीं हो रही है तो समझ जाओ कि ये it's getting into some other way, ठीक है। तो वो एक सबसे बड़ा रेड फ्लैग है। और सेकंड जो मुझे लगता है वो रेड फ्लैग तो नहीं बोलूँगा मैं, मैं ये बोल सकता हूँ कि जब आपका पार्टनर एक्सपोनेंशियली दूसरी जगह पे ग्रो करने लगे, ठीक है, मतलब एक एंगल पे ग्रो कर रहा है और आप आपको उस टाइम पे एक डिसीजन लेना है कि या तो मुझे उसके साथ ग्रो करना है, मतलब मैं उस डायरेक्शन में जाने के लिए तैयार हूँ, या तो फिर मेरा अपना एक व्यू है या मेरा अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू है, वो आपको रखना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, जैसे कि अगर कोई लड़की ने कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया, जैसे मैं मैं एक लड़का हूँ जो रिलेशनशिप में हूँ किसी के साथ, और मैंने कॉम्प्रोमाइज़ किया कि मुझे मुझे कनाडा जाना है पढ़ने के लिए और आई, आई, मेरा वीज़ा वीज़ा आ रहा है और I am up to it, तो आपको पता है कि long distance is not going to work, 99% of the time it's not going to work कि मैं कनाडा कनाडा जाऊँगा, अलग लाइफस्टाइल जीऊँगा एंड ऑल that. सो अब लड़की को ये चूज़ करना है कि वो वो भी कनाडा जाएगी या वो भी कुछ और करेगी उस लड़के के साथ, या उसका कुछ अपना है, वो डॉक्टर बनना चाहती है या वो कुछ और बनना चाहती है, या वो किस डायरेक्शन में जाना चाहती है। यूजुअली लोग क्या करते हैं, इस यहाँ पे आके कॉम्प्रोमाइज़ कर लेते हैं। तो वो जो ग्रोथ हो रही है ना डिफरेंट डायरेक्शंस में, वो मुझे ऐसा लगता है कि वो एक आ, मैं ये नहीं बोलूँगा रेड अलर्ट है, बट वो एक पॉइंट है जहाँ पे you have to rethink about the whole relationship कि इसको कहाँ ले जाना है, क्या करना है और कैसे इसको परस्यू करना है। तो वो एक अप्रोच नहीं होती लोगों की। यूजुअली अप्रोच ये होती है कि चलो देखा जाएगा, कर लेंगे, हो जाएगा, है ना, तीन साल चार साल की तो बात है। दे आर नॉट थिंकिंग कि एक इंसान जो इंडिया में था और वो जब कनाडा जाता है उसकी थिंकिंग थॉट प्रोसेस पूरी बदल गई है, है ना। तो वो मुझे लगता है। And the third part is जो मुझे लगता है वो ये लगता है कि जब आपका पार्टनर या आप कोई भी फाइनेंशियली अपने गोल्स को लेकर सीरियस नहीं है, मतलब फाइनेंशियल गोल को लेकर सीरियस नहीं है, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है इमोशनल स्टेबिलिटी के लिए फाइनेंशियल स्टेबिलिटी भी ज़रूरी है। ठीक है, लड़कियां कंसिडर नहीं करती हैं, यूजुअली पीपल थिंक कि नहीं ठीक है हो जाएगा, बट मैंने मेरे पास ऐसे केसेस भी आए हैं जिनके अंदर लड़का थर्टी एट ईयर्स का है और still he is not doing anything in his life. तो आप प्यार में इतने भी अंधे मत हो जाओ कि आप बेसिक फाइनेंशियल लिमिट को भी क्रॉस ना कर पाओ। तो this is what I think कि मुझे ऐसा लगता है कि ये तीन है। वैसे तो जो बेसिक्स थे वो आपने बताए, पर मैं अगर उसके अलावा कुछ और ढूंढने जाऊं तो ये तीन हैं जो काफ़ी डीप हैं बट समझने पड़ेंगे, क्योंकि लोग फाइनेंशियल स्टेबिलिटी के बारे में बात ही नहीं करना चाहते हैं। रिलेशनशिप में उन्हें लगता है कि उन्होंने पैसों के बारे में बात की तो तो ख़राब हो जाएगा कुछ ना कुछ, ठीक है। बट मुझे ऐसा लगता है talk about the money, talk about the future financial plans, talk about how you are going to live your life, talk about कि आप कितना ग्रो करने वाले हो, ये सारी चीज़ें बातें करो ना रिलेशनशिप में। लोग करने के लिए रेडी नहीं है। People are just running away from those questions कि अरे किसी से पूछ लिया पैसे के बारे में तो दिक्कत हो जाएगी, ठीक है, इसको लगेगा कि हम हम तो पैसों के पीछे भाग रहे हैं। That is not the case. मुझे ऐसा लगता है कि अब वो हाई टाइम आ गया है कि जब आप अपने पार्टनर से बात करो कि आप मुझे कैसी लाइफ प्रेजेंट करने वाले हो या हम दोनों कैसी लाइफ बिल्ड कर सकते हैं और do we want और नॉट. मतलब जैसे आपने बोला कि लव मैरिज कर लेते हैं लोग, ठीक है मैंने लव मैरिज कर ली, बट एक पॉइंट ऑफ टाइम के बाद अगर मैं वो लाइफस्टाइल मेंटेन नहीं कर पा रहा या वो लाइफस्टाइल मेरा जो मैंने सपने दिखाए हैं that is not practically possible, तो ऑब्वियस सी बात है वहाँ पे डिसएग्रीमेंट्स आएंगे, वहाँ पे एक दूसरे को लेकर बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटमेंट आएगी और वो डिसअपॉइंटमेंट से नेगेटिविटी आएगी, नेगेटिविटी से फिर रिलेशनशिप ख़राब हो, ख़राब होंगे। तो this is what I think कि ये चीज़ें हैं। तो do you agree with me?
हाँ, ऑफ कोर्स। <laughs>
तो ये था podcast विकास के साथ, जिसमें हमने बहुत सारी बातें की about relationship, love and everything. अगर ये podcast आपको इंटरेस्टिंग लगा हो और आपको लगा हो कि आपने इससे कुछ सीखा है तो लाइक बटन ज़रूर दबाइए और सब्सक्राइब बटन दबाइए, ताकि फ्यूचर में हम ऐसे और podcast ला पाएँ जिससे आप बहुत कुछ सीख पाएँ और इन्जॉय भी कर पाएँ।